अब से लेकर कुछ देरी में मैं आप लोग को इन सारी चीज़ों को बाय हार्ट याद कराने वाला हूँ, और यदि याद नहीं करा पाता हूँ तो आप लोग मेरे वीडियो को डिसलाइक कर देना। Hello guys, welcome to Ajab Gajab GK tricks. आज हम लोग देखेंगे एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है विश्व के प्रमुख जलप्रपात। जो एग्जाम में आपके पूछे जाते हैं विश्व से रिलेटेड जलप्रपातों को, वो इन्हीं में से पूछे जाते हैं। ओके गाइज, तो आज के इस ट्रिक को चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले नंबर पर है एंजल जलप्रपात, और वो है वेनेजुएला में, और इसकी ऊंचाई जो है वो है 979 मीटर है। अब इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। मान लीजिए आकाश से धरती पर कोई एंजल नीचे आई है, तो यहाँ के सरकार ने उसे पकड़ के क्या कर दिया, एक जेल में कैद कर दिया। ठीक है, वन जेल में, देखिए वेनेजुएला में साउंड आ रहा है आपका वन जेल, ठीक है, वेनेजुएला में साउंड आ रहा है वन जेल में। जो एंजल आई थी ज़मीन पर, उसको क्या कर लिया सरकार ने, पकड़ करके वन जेल में वेनेजुएला में क्या कर लिया, बंद कर दिया, ताकि उस पर रिसर्च कर सकें कि ये कहाँ से आई है। तो इस तरह से आपका हो जाएगा एंजल जलप्रपात जो है वो वेनेजुएला में है। नेक्स्ट जलप्रपात है आपका योसेमाइट जलप्रपात, और ये है कैलिफोर्निया में। इसकी ऊंचाई है 739 मीटर। ओके, तो हम लोग इसको ऐसे रिलेट करके याद कर लेंगे। मान लीजिए आपके फ्रेंड ने आपसे पूछा कि क्या तुमने कल फ़ोन लिया, ठीक है, आपके फ्रेंड क्या पूछ रहे हैं आपसे, क्या तुमने कल फ़ोन लिया, तो यहाँ पे देखिए साउंड आ रहा है योसेमाइट से आ रहा है आपका यस मैंने, ठीक है, हम लोग योसेमाइट से करेंगे यस माई, ठीक है, यस मैंने, यस मैंने कल फ़ोन लिया। कैलिफोर्निया से आपका हो जाएगा कल फ़ोन लिया। योसेमाइट में आपका साउंड आ रहा है यस मायने, यस मायने क्या किया, कल फ़ोन लिया, ठीक है, तो इस तरह से आपका हो जाएगा योसेमाइट जलप्रपात जो है वो कैलिफोर्निया में है। नेक्स्ट जलप्रपात है आपका मड्राल फॉल्सेन है, और ये है नॉर्वे देश में, और इसकी ऊंचाई है 655 मीटर। अब इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। देखिए मडराल फॉल्सेन में आपका साउंड आ रहा है मर्डर, ठीक है, मडराल में आपका साउंड आ रहा है मर्डर। तो मर्डर जो मैक्सिमम होता है, मर्डर जो लोग करते हैं वो कब करते हैं, नाइट में करते हैं। नॉर्वे से आपका साउंड आ रहा है नाइट, ठीक है, नॉर्वे से हम लोग लेंगे नाइट, ओके, नॉर्वे से लेंगे नाइट और मडराल से लेंगे मर्डर। तो हम लोग को बस सोचना है कि मर्डर जो होता है, मर्डर जो होता है वो कब होता है, नाइट में होता है। तो इस तरह से आपका हो जाएगा मडराल फॉल्सेन जो है वो है नॉर्वे देश में है। नेक्स्ट जलप्रपात है तुगला जलप्रपात, और ये है दक्षिण अफ्रीका में। इसकी जो ऊंचाई है वो है 640 मीटर। अब इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे कि आपके फ्रेंड ने कुछ गलती किया है, ठीक है, तो आप उसको बोल रहे हो कि तू गया, तुगला से हम लोग करेंगे तू गया क्योंकि तुम्हारे ऊपर क्या आने वाली है, आफत आने वाली है। तुगला से हम लोग क्या करेंगे, आपके फ्रेंड को आप बोल रहे हो तू गया क्योंकि तुम्हारे ऊपर क्या आने वाली है, आफत आने वाली है। तो इस तरह से आपका हो जाएगा तुगला जलप्रपात जो है वो है दक्षिण अफ्रीका में।
नेक्स्ट जलप्रपात है आपका कुकवेन जलप्रपात, ये है वेनेजुएला में, यहाँ पर भी वेनेजुएला था। ओके, और इसकी जो ऊंचाई है वो है सिक्स हंड्रेड टेन मीटर। अब इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। हम लोग सभी लोग जानते हैं कि अभी बेरोजगारी बहुत ज़्यादा है और जो लोगों को जैसा काम मिल रहा है वैसा कर ले रहे हैं। तो मान लीजिए आपको क्या काम मिला है, कुक का काम मिला है, ठीक है। आपको कुक का काम मिला है क्योंकि बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है, बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है इसलिए क्या कुक का काम मिला है। और कुक का काम कहाँ मिला है, एक जेल में, वन जेल में। जैसे कि हम लोगों ने यहाँ पर याद किया था वन जेल, उसी प्रकार से यहाँ करेंगे वन जेल में। वेनेजुएला से वन जेल में आपको क्या मिला है, कुक का काम मिला है, ठीक है। कुकवेन से हम लोग लेंगे कुक और वेनेजुएला से लेंगे वन जेल। तो इस तरह से कुकवेन जलप्रपात कहाँ है, वेनेजुएला में। नेक्स्ट जलप्रपात है विक्टोरिया जलप्रपात, ये है जिम्बाब्वे एवं जाम्बिया की सीमा पर। इसकी ऊंचाई जो है 108 मीटर है। इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। विक्टोरिया पे साउंड आ रहा है, देखिए विक्ट्री, ठीक है, यहाँ पे साउंड आ रहा है विक्ट्री। और जब कोई विक्ट्री करता है, कोई कुछ जीतता है, तो लोग उसका क्या करते हैं, जिंदाबाद जिंदाबाद। यदि कोई नेता जो है चुनाव जीतता है, विक्ट्री करता है, तो क्या करते हैं लोग उसकी जिंदाबाद और जिंदाबाद करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग लेंगे जिंदाबाद से जिम्बाब्वे और एक बार जिंदाबाद से जाम्बिया, ठीक है। जिंदाबाद जिंदाबाद करते हैं ना लोग नेता की, तो एक जिंदाबाद से जिम्बाब्वे और सेकंड जिंदाबाद से आपका हो जाम्बिया। तो इस तरह से आपका हो जाएगा विक्टोरिया जो जलप्रपात है वो जिम्बाब्वे एवं जाम्बिया की सीमा पर है। नेक्स्ट है आपका सुथरलैंड जलप्रपात और ये है न्यूजीलैंड में और इसकी ऊंचाई जो है वो 580 मीटर है। अब इसको कैसे याद करेंगे, देखिए सुथरलैंड, यहाँ पर हम लोग लेंगे साफ सुथरा से, ठीक है, सुथर से लेंगे हम लोग साफ सुथरा। जैसे कि हम लोग जानते हैं कि अभी स्वच्छ भारत अभियान चला है, तो बहुत सारे नेता लोग क्या कर रहे थे, वो लोग साफ़ करते हुए नज़र आए, लेकिन वो लोग साफ़ कैसे करते थे, कोई सफाई के स्थान में ही जाकर क्या करते थे और कचरा वहाँ पर डालते थे, उसके बाद अपने आप को न्यूज़ में लाने के लिए, ठीक है, जो नेता लोग होते थे वो लोग साफ़ सुथरा करते थे और न्यूज़ में आने के लिए क्या करते थे, कूड़ा करकट को वहाँ पर डालते थे और काम करते हुए, साफ़ करते हुए अपने आप को वहाँ पर क्या करते थे, प्रदर्शित करते थे। तो इस तरह से आपका हो जाएगा सुथरालैंड जलप्रपात जो है वो है न्यूजीलैंड में। नेक्स्ट जलप्रपात है वो है रिबोन जलप्रपात और ये है कैलिफोर्निया में और इसकी ऊंचाई है 491 मीटर। तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। देखिए रिबोन पे आपका साउंड आ रहा है रिबन, ठीक है। आपने कल एक गिफ्ट का रिबन काटा और क्या हुआ, जब आपने उसको खोला तो उसको आप उसमें आपको एक क्या मिला, एक फ़ोन मिला जो कि आपने कल ही ख़रीदा था, ठीक है। यहाँ पर जैसे कि हम लोगों ने दिया देखा था कैलिफोर्निया से कल फ़ोन लिया, तो ऐसे ही यहाँ पर रिलेट करेंगे। आपने रिबन काटा और आपने जो कल फ़ोन लिया था वही फ़ोन यहाँ पर मिला आपको, कोई कल का ही फ़ोन को क्या गिफ्ट करके आपके घर वालों ने फिर से आपको दे दिया था। तो इस तरह से आपका हो जाएगा रिबोन जो जलप्रपात है वो है कैलिफोर्निया में है।
नेक्स्ट जलप्रपात है ग्रेट कामराना और ये है गुयाना में और इसकी ऊंचाई जो है वो है 488 मीटर। ओके, तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। देखिए यहाँ पे साउंड आ रहा है आपका काम, यहाँ पर हम लोग पकड़ेंगे काम को, ठीक है। आपके घर में कोई एक ऐसा बंदा था जो कि क्या काम नहीं जाता था, लेकिन क्या हुआ एक दिन सडनली वो काम चला गया। तो आपके घर वालों ने कहा कि काम गया ना, ठीक है। गुयाना से आपका हम लोग करेंगे गयाना, ठीक है। यहाँ पे पकड़ेंगे काम और काम गया ना, जो कि कभी काम जाता नहीं था, लेकिन एक दिन क्या हुआ वो काम गया ना। तो इस तरह से आपका हो जाए ग्रेट कामराना जो जलप्रपात है वो गुयाना में है। नेक्स्ट जलप्रपात है आपका डेला जलप्रपात और ये जो है कनाडा में है। इसकी ऊंचाई है 440 मीटर। अब इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। यहाँ पे डेला से हम लोग करेंगे डेली, ठीक है। डेला से करेंगे डेली। आप डेली किस चीज़ की प्रैक्टिस कर रहे हो? कन्नड़ भाषा जो है वो सीखने की प्रैक्टिस कर रहे हो, ठीक है। डेला से करेंगे डेली और आप क्या कर रहे हो, कनाडा से हम लोग करेंगे कन्नड़ भाषा आप सीखने की प्रैक्टिस कर रहे हो। तो इस तरह से आपका हो जाएगा डेला जलप्रपात जो है वो कनाडा देश में है। नेक्स्ट है आपका गवानी जलप्रपात और ये है फ्रांस में और इसकी ऊंचाई है 422 मीटर। इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे, गवानी से हम लोग करेंगे गवाही, ठीक है। गवानी से हम लोग करेंगे गवाही और किसी को फांसी देने के लिए फ्रांस से हम लोग करेंगे फांसी, ठीक है। गवाही कब ज़रूरत पड़ती है? जब किसी को फांसी देना होता है, ठीक है। यदि किसी को ऐसे ही आप फांसी नहीं दे सकते हैं, गवाही होना चाहिए, सबूत होना चाहिए, तब आप किसी को फांसी दे सकते हैं। तो इस तरह से रिलेट करेंगे कि गवाही कब ज़रूरत पड़ती है, जब किसी को फांसी देना होता है। तो इस तरह से आपका हो जाएगा गवानी जो जलप्रपात है वो फ्रांस में है। नेक्स्ट जलप्रपात है जोग जलप्रपात और ये है भारत में और इसकी जो ऊंचाई है वो है 255 मीटर है। ओके, तो इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। जोग पे आपका आ रहा है साउंड, क्या आ रहा है, जग आ रहा है, ठीक है। जोग से करेंगे हम लोग जग और जग का भार कोई उठाए हुए है, ठीक है। जग का भार कोई उठाए हुए है। हिंदू मान्यता के अनुसार बोला जाता है ना कि जग का भार क्या उठाए, कौन उठाया है, शेषनाग उठाया हुआ है। तो जहाँ पर आपका जोग साउंड आएगा तो आपको करना है जग का भार, भार से आपका हो जाएगा भारत, ठीक है। जग का भार से आपका हो जाएगा भारत, जग का भार कोई उठाया हुआ है। तो इस तरह से आपका हो जाएगा जोग जलप्रपात जो है वो भारत में है और जोग प्रपात को ही गांधी जलप्रपात भी बोला जाता है। ये क्वेश्चन में पूछा गया है कि जोग जलप्रपात को और किस नाम से जाना जाता है, तो आपका आंसर होगा गांधी जलप्रपात। नेक्स्ट ये आपका नियाग्रा जलप्रपात और ये है कनाडा और अमेरिका की सीमा पर और इसकी ऊंचाई है 53.6 मीटर।
अब इसको हम लोग ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। देखिए यहाँ पे नियाग्रा पे लास्ट में साउंड आ रहा है आगरा, ठीक है, नियाग्रा पे साउंड लास्ट में क्या आ रहा है, आगरा। और आगरा को देखने के लिए अमेरिका और कनाडा से लोग आते हैं, ठीक है। आगरा को देखने के लिए अमेरिका और कनाडा से भी लोग आते हैं, तो ऐसे रिलेट करके याद करेंगे। तो इस तरह से आपका हो जाएगा नियाग्रा जलप्रपात जो है कनाडा और अमेरिका की सीमा पर है। ओके गाइज, यदि ये वीडियो अगर पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें कि इस तरह के वीडियो से आपको कुछ फ़ायदा होता है या फिर नहीं होता है। और इसी तरह के वीडियोस के अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियोज़ रोज़ दिन डालता हूँ। ओके फ्रेंड्स, तो कल नए वीडियो के साथ में मिलते हैं, तब तक के लिए tata bye bye, take care, be safe and be secure.